जैसा कि आप सभी को पता है, साल का आखिरी दिन आने वाला है, यानी थर्टी फर्स्ट दिसंबर आने वाला है। इसके लिए मैंने एक नई रेसिपी लाई है, chicken masala की रेसिपी। बहुत सिंपल है, हमें मसाले वसाले सब ऐड करके इसे कवर करके छोड़ देना है। इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगा और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। तो चलिए देख लेते हैं किस तरह से बनाया जाएगा। तो chicken masala बनाने के लिए इधर हमने ले लिया है टू पॉइंट्स chicken, यानी एक के जी chicken मैंने इधर ले लिया है। इसे एकदम अच्छी तरह से धो लिया था। तो मैंने इधर 25 लहसुन की कली ली है और एट मीडियम साइज़ के प्याज को लंबे टुकड़ों में कट किया है। तो आधे प्याज और पूरे लहसुन की हम पेस्ट बना लेंगे और बाकी के प्याज हम आगे जाके कुक करेंगे। तो मैंने सारे लहसुन की कली इस टाइम पे ऐड कर दी है। देख सकते हो पच्चीस लहसुन की कली मैंने इसमें यूज़ किया है। तो चलिए इसको ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए मैंने इसे एकदम फाइन ग्राइंड नहीं किया है, थोड़ा सा दरदरा रखा है, जैसा कि आप देख सकते हो। तो चलिए कुकिंग के प्रोसेस में जाते हैं। तो इधर कढ़ाई को मैंने एकदम अच्छी तरीके से गर्म होने के लिए डाल दिया था और हमारी कढ़ाई जो है बहुत अच्छी तरीके से गर्म भी हो गई थी। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे फोर टेबल स्पून ऑयल। ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा होगी तो आपका chicken curry ज़्यादा डिलीशियस बनेगा। तो खड़े मसाले में मैंने लिया है शाही जीरा, दालचीनी, लौंग, काली मरीच, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और तेज़पत्ता। तो खड़े मसाले को मैंने दो मिनट तक एकदम आसानी से भून लिया था, बहुत अच्छी तरीके से भून लिया था। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए प्याज। फोर मीडियम साइज़ की प्याज है और फोर मीडियम साइज़ की प्याज का हमने पेस्ट बनाया है। तो हमारा प्याज जो है ना एकदम अच्छी तरीके से पक गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपना chicken. chicken मैंने इधर टू पॉइंट्स लिया था, यानी एक के जी इधर हमने chicken लिया था। तो chicken डालने के बाद हम इसे एकदम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और chicken को हम ज़्यादा देर तक नहीं पकाएंगे। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ना, हमें मसाले वसाले ऐड करने हैं और इसे कवर करके छोड़ देना है। तो पाँच मिनट तक पहले मैंने इसे कुक कर लिया। तो इसमें डाल दिया है प्याज, लहसुन का पेस्ट। फोर मीडियम साइज़ का प्याज था और पच्चीस लहसुन की कली थी। तो मैंने इसमें ऐड किया है two tablespoon Kashmiri red chilli powder. Kashmiri red chilli powder मैंने इसलिए इसमें ऐड किया है तो इसका कलर रहेगा ना बहुत अच्छा आएगा। तो मैंने one tablespoon turmeric powder, two tablespoon garam masala powder, two tablespoon coriander powder इसमें ऐड करके इसे एकदम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो salt मैंने डाला है वन टेबल स्पून। अगर आपको salt ज़्यादा खाना पसंद है तो आप अपने अकॉर्डिंग के हिसाब से इसमें salt ऐड कीजिएगा। तो मैंने salt डालकर इसे एकदम अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और इसे कवर करके ही अभी हमें कुकिंग करना है आगे की प्रोसेस में। तो पहले हमें इसे एकदम अच्छी तरह से मिक्स करना है। लगभग 25 मिनट के अंदर आपका chicken बनकर रेडी हो जाएगा। तो कवर करके हमने रख दिया था आठ मिनट तक। ये देखिए हमारा chicken जो है कितने अच्छी तरीके से पानी छोड़ना शुरू कर चुका है। जैसा कि आप देख सकते हो हमारा chicken जो है लगभग बन ही गया है। chicken यानी पानी छोड़ना शुरू कर चुका है। तो हमें इसे और लगभग 10 मिनट तक इसे कुक करना है। तो जैसा कि आप देख सकते हो मैंने इसे एक बार मिक्स कर लिया, जिससे जो हमारे मसाले ना है ना वो नीचे से जलेंगे नहीं। तो मिक्स करने के बाद फिर से इसे कवर करके मैंने पाँच मिनट रख दिया। तो, तो देख सकते हो आप पाँच मिनट बाद मैंने खोल के देखा था मेरा chicken नहीं पका था, तो दस मिनट बाद मैंने खोल लिया है। तो जैसा कि आप देख सकते हो हमारा chicken जो है पानी एब्जॉर्ब कर चुका है पूरा, यानी पानी ख़त्म हो चुका है।
तो हमने इसे एकदम अच्छी तरह से मिक्स कर लिया और फिर से कवर करके रख दिया है दस मिनट तक, क्योंकि मेरा chicken जो था ना वो पका नहीं था। तो जैसा कि आप देख सकते हो, फिर से मैंने पाँच मिनट बाद chicken को देखा तो मेरा chicken जो है ना वो अच्छी तरह से कुक हो गया था। तो मुझे थोड़ा सा और कुक करना था क्योंकि मैंने इधर बॉयलर chicken का यूज़ किया है। अगर आप बॉयलर chicken का यूज़ नहीं कर रहे हो तो आपको कुक कुकिंग का प्रोसेस है ना वो बढ़ाना पड़ेगा। तो इसे कवर करके मैंने रख दिया है और पाँच मिनट तक, क्योंकि मेरा chicken जो है ना हल्का हल्का कच्चा था, मुझे थोड़ा सा और लगा पकाना चाहिए हमारे chicken को। तो जैसा कि आप देख सकते हो हमारा chicken जो है एकदम अच्छी तरीके से बनकर रेडी हो चुका है। ये देखिए हमारा chicken, देख सकते हो फ्रेंड्स कितना अच्छा है, है। तो इसे कवर कर देंगे और दो मिनट तक एकदम धीमी आंच में मैंने इसे और कुक कर लिया है। तो जैसा कि आप देख सकते हो हमारा chicken masala एकदम अच्छी तरीके से बनकर रेडी हो गया है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करना ना।